नमस्कार, मेरा नाम है राम सिंह मार और आप देख रहे हैं मार्केट टाइम्स टीवी। और जिस प्रकार से सीजन चल रहा है और किसान भाई लगातार धान की रोपाई कर रहे हैं, मेरे पीछे भी आप तस्वीरें देख सकते हैं कि मजदूर जो है, प्रवासी पर मजदूर खेतों में लगातार जो है आ, रोपाई का कार्य वो कर रहे हैं। ख़ास तौर पर बात करें तो जिस प्रकार से आ, ये सीज़न होता है, जब मानसून आता है और मानसून के बाद जब इसी प्रकार से रोपाई का कार्य तेज़ हो जाता है। ख़ास तौर पर अगर बात करें तो बीते आ, साल सात जुलाई 2023 तक अगर बात करें तो एक लाख बासठ हज़ार एकड़ रकबे में रोपाई हुई थी और वहीं बीते साल की अगर बात करें तो सत्तर हज़ार तीस एकड़ रकबे में कपास की बिजाई हुई थी। यानी कि अगर बात करें तो इस समय चालू सीजन में अब तक लगभग एक लाख पचास हज़ार एकड़ में धान की रोपाई हुई। और ख़ास तौर पर जिस प्रकार से बात करें तो लगातार जिस प्रकार से मौसम चल रहा है, ऐसे में जो है कुछ किसान भाई जो धान की फसल को छोड़कर कपास की फसल की भी बिजाई करते हैं, तो चालू सीजन में अब तक कपास की बिजाई करीबन सताईस सौ बाईस एकड़ हो चुकी है। और बात करें चालू सीजन की तो इस वक्त एक लाख पचास हज़ार एकड़ में धान की रोपाई करवाई जा चुकी है। और लिहाजा जिस प्रकार से कृषि विभाग द्वारा भी लगातार जो है किसानों को जागरूक भी किया गया था कि जो किसान भाई धान की फसल को छोड़कर अन्य फसल की बिजाई करते हैं या पैदावार करते हैं तो उन्हें सरकार की तरफ से पिछली बार जो है सब्सिडी का भी प्रावधान किया गया था। यानी कि इस बार जो है मानसून ने आ जरूर गया है, लेकिन कहीं ना कहीं किसानों के सामने चैलेंज ये भी है कि लगातार जहां देश के अलग-अलग हिस्सों में बारिश हो रही है तो ऐसे में दिल्ली एनसीआर समेत हरियाणा में बारिश बहुत कम नज़र आ रही है और जिसकी वजह से किसान भाइयों की चिंता भी लगातार बढ़ रही है। लिहाजा अगर बारिश नहीं होती तो भूमिगत पानी जो है उसकी खपत बहुत ज़्यादा होगी, यानी कि भूमिगत जल की समस्या पहले ही बहुत ज़्यादा है और सोनीपत के क्षेत्र में काफ़ी क्षेत्र रेड जोन में भी है। लिहाजा बारिश के लिए किसान भाई इंतज़ार कर रहे हैं और लिहाजा जिस प्रकार से बात करें तो मार्केट टाइम्स टीवी के माध्यम से हम आपको प्रतिदिन इसी प्रकार की रिपोर्ट लगातार दिखाते रहेंगे। फिलहाल के लिए नमस्कार।